हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे ESAF small finance bank IPO की listing day strategy के बारे में कि कल कितने पर दोस्तों ये जो IPO है वो बेसिकली लिस्ट हो सकता है। ये समझेंगे हम कि कितना प्रॉफिट होने की एक्सपेक्टेशंस है और कौन से लेवल्स का इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, करंट ग्रे मार्केट कितनी है, सब कुछ आपको दोस्तों इस वीडियो में पता चलेगा, तो वीडियो को देखिएगा पूरा। उससे पहले अभी तक दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सबसे ज़्यादा दोस्तों जो डेफिनेटली सबके दिमाग में क्वेश्चन था कि क्या कल ही लिस्ट होगा ये IPO, तो बिल्कुल कल ही लिस्ट होगा। बीएसई की तरफ से देखिए सर्कुलर रिलीज कर दिया गया है listing of equity shares of ESAF small finance bank. And जो Listing है वो डेफिनेटली कब होने वाली है, फ्राइडे टेंथ नवंबर को, यानी कल ही लिस्ट होने वाला है। तो सबसे पहले तो ये जो डाउट सबके मन में है कि Listing कब होने वाली है, ये Listing कल ही होने वाली है। दस नवंबर को ये शेयर बेसिकली आपको लिस्ट होता हुआ नजर आएगा एक्सचेंजेस पर। अब सबसे पहले थोड़ी सी हम ब्रीफ इन्फॉर्मेशन समझ लेते हैं इस बेसिकली कंपनी की। सो फ्रेंड्स, अगर आपको IPO का अलॉटमेंट मिला है तो सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। अलॉटमेंट फ्रेंड्स आपको मिला है, जो शेयर आपको मिलेगा बेसिकली एक, वो मिलेगा सिक्सटी पर रुपीज़ का। आ, कितने शेयर्स मिलेंगे? 250 शेयर्स आपको कल मिलने वाले हैं एक लॉट के अंदर। तो साठ रुपये का एक शेयर है। कितने शेयर्स है टोटल लाके 250 शेयर्स है आपके पास जो आपको मिले हैं इस IPO के अंदर। होपफुली आपको समझ में आ चुका होगा। काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था कि सर अभी तक डीमैट में शेयर्स शो नहीं कर रहे हैं तो क्या करें। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, डीमैट में अगर शो नहीं कर रहे हैं तो वो कल सुबह Listing से पहले आपको डेफिनेटली शो करने लग जाएंगे, तो उसकी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, उसकी कोई भी चिंता नहीं है, उसके बारे में आप चिंता ना लें, वो आपको अपने आप शो कर जाएंगे। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि कल Listing होगी तो कितने पर होगी, लेकिन याद रखिए हमेशा मैं बात करता हूँ Listing से पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों वो होता है सब्सक्रिप्शन का फिगर, और उसमें भी किसका, क्यू आई बीज़ का। दोस्तों क्यू आई बीज़ ने जिस तरीके से इस इशू के अंदर पैसा लगाया था, 182 टाइम्स क्यू आई बी पोर्शन भरा था। ऑलमोस्ट दोस्तों क्यू आई बीज़ की तरफ से ही सोलह हज़ार चार सौ सत्तावन करोड़ के आसपास रिसीव हो गए थे। तो एक बात सबसे इंपॉर्टेंट जो है, जो साफ है कि क्यू आई पीज़ की तरफ से जो इंटरेस्ट देखने को मिला था इस इशू के अंदर, वो डेफिनेटली ये शो करता है कि कंपनी के अंदर दमखम तो है, और इसीलिए दोस्तों जो पैसा है वो बेसिकली निकल कर आया। अदरवाइज इस इशू के अंदर पैसा निकल कर आता ही नहीं। हर एक कैटेगरी की तरफ से अच्छा पैसा निकल के आया था, लेकिन स्पेसिफिकली क्यू आई बी ने जब 182 टाइम्स लगाया तो इसका मतलब ये है कि डेफिनेटली कंपनी के अंदर दमखम है। क्यों? Because याद रखिएगा क्यू आई बीज होते कौन है? क्यू आई बीज दोस्तों होते हैं financial institutions, banks, F I Is, mutual funds, ये दोस्तों क्यू आई बीज होते हैं। क्यू आई बीज, अ, कुछ ऐसे इन्वेस्टर्स भी होते हैं जो म्यूचुअल फंड के थ्रू, यू एल आई पी के थ्रू, अ, मतलब जो स्कीम ऑफ इंश्योरेंस होती है या फिर पेंशन स्कीम्स, उनके जरिए पैसा लगाए। लेकिन मेजरली क्यू आई बीज में दोस्तों बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस आते हैं, बड़े म्यूचुअल फंड्स आते हैं एंड बड़े बैंक्स आते हैं, जो बेसिकली आपको पैसा लगाते हुए नजर आते हैं कंपनीज के अंदर। एंड वहाँ पर दोस्तों एक बहुत ही हाई एडवांस टीम होती है जो डेफिनेटली समझती है कि हाँ उस कंपनी की वर्थ क्या है। इसीलिए दोस्तों जब सब्सक्रिप्शन फिगर 180 टाइम्स के पार आपको जाता हुआ देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब ये है कि कंपनी के अंदर वर्थ तो है, राइट। तो होपफुली आपको ये समझ में आ चुका होगा। अब बात करते हैं Listing कल कितने पर होने वाली है।
सो, इसके लिए एक बार हम ग्रे मार्केट चेक करेंगे तो ग्रे मार्केट दोस्तों ऑलमोस्ट सेवनटीन रुपीज़ के आसपास चल रही है, यानी ऑलमोस्ट बताया जा रहा है कि सेवेंटी सेवन रुपीज़ के आसपास इसकी Listing का एस्टिमेट है, यानी ऑलमोस्ट अट्ठाईस परसेंट के आसपास दोस्तों ये जो कंपनी है वो बेसिकली आपको कमा कर दे सकती है, अट्ठाईस परसेंट के आसपास का Listing गेन की पॉसिबिलिटी है। वैसे तो कल तक दोस्तों इक्कीस रुपये शेयर चल रहा था, इक्कीस रुपये की ग्रे मार्केट चल रही थी, ऑलमोस्ट थर्टी फाइव परसेंट के आसपास का Listing एस्टिमेट बताया जा रहा था, बट पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि एग्जैक्ट Listing से एक दिन पहले आपको ग्रे मार्केट में गिरावट देखने को मिल गई। बट स्टिल मुझे लगता है कि जिस तरीके से पैसा निकल कर आया, एटलीस्ट जो मुनाफा है वो अट्ठाईस परसेंट तो होने वाला है। अब डेफिनेटली Listing की स्ट्रैटेजी क्या होने वाली है, चलिए इसके ऊपर बात कर लेते हैं। सो देखिए, IPO का प्राइस अगर ग्रे मार्केट के हिसाब से चलते तो IPO का प्राइस तो आपको पता ही है साठ रुपये का है शेयर का price, and seventeen rupees grey market, इसका मतलब ये कि सेवेंटी सेवन के आसपास इसकी Listing की पॉसिबिलिटी बताई जा रही है। इसका मतलब ये कि दोस्तों जो प्रॉफिट की संभावना है वो चार हज़ार दो सौ पचास है। ये क्या है अकॉर्डिंग टू ग्रे मार्केट, तो अकॉर्डिंग टू ग्रे मार्केट तो ये है, लेकिन हमेशा मैं आपको कहता हूँ कि देखिए ग्रे मार्केट एग्जैक्ट नहीं है, ये एक एस्टिमेट है, इसको हमेशा आप एग्जैक्ट मान के ना चले। अगर आप एग्जैक्ट मान के चलते हैं और सिर्फ आप gmp के इशारों पर पैसा लगाते हैं कि हाँ gmp कितनी है, gmp कितनी नहीं है, तो आपको कह रहा हूँ कि आप बिल्कुल गलत कर रहे हैं। रीज़न सिंपल है, ग्रे मार्केट का के अंदर तो बेसिकली सौदा होते रहता है और उसके कारण वो शेयर जो ग्रे मार्केट है वो बन जाती है किसी IPO की। आप हमेशा IPO को लगाइए उसके बेसिस ऑफ फंडामेंटल्स, उस कंपनी के फाइनेंशियल, मतलब फंडामेंटल्स, फाइनेंशियल्स, कंपनी का ओवरव्यू, कंपनी का दोस्तों future view and definitely company की पास्ट परफॉर्मेंस, ये बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो आई थिंक एक IPO के अंदर पैसा लगाने के लिए इंपॉर्टेंट होती है। सो, जैसा आप मैं अपनी Listing की स्ट्रैटेजी बता देता हूँ कि देखिए स्टॉक का प्राइस तो आपको पता है कि साठ रुपये, लेकिन मेरे हिसाब से एटलीस्ट आपको ये सत्रह रुपये तो देख ही जाएगा कम से कम, यानी सिक्सटी प्लस सेवनटीन, बट उसके आगे भी ट्वेंटी थ्री रुपीज़ आप मान के चलिए। यानी इसका मतलब ये साफ साफ है कि इसकी जो कल Listing होगी वो या तो सेवेंटी सेवन या तो एटी थ्री, मतलब इसका मतलब ये कि सेवेंटी सेवन टू एटी थ्री की रेंज के अंदर दोस्तों ये कल शेयर आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। मेरी ये रेंज है। अब डेफिनेटली रेंज बड़ी है, सेवेंटी सेवन टू एटी थ्री, ऐसा नहीं कि रेंज कोई छोटी मोटी है, रेंज बड़ी है, बट स्टिल ऐसा क्यों है, उसके पीछे का रीज़न है डेफिनेटली देखिए मार्केट में भी फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिलते हैं और जिस तरीके से ग्रे मार्केट में भी इसके उतार चढ़ाव देखने को मिला है, एक रीज़न सबसे बड़ा वो है। लेकिन मेरा मानना स्टिल यही है कि कम से कम चार हज़ार दो सौ पचास का मुनाफा तो एनी how होना चाहिए, बिकॉज जिस तरीके से पैसा निकल कर आया था वो डेफिनेटली शो कर रहा था कि हाँ कंपनी के अंदर वर्थ क्या है एंड कितना और बन सकता है, मतलब कितने की सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस है, तो वो ये कि हाँ यहाँ से पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये तक का मुनाफा बन सकता है। अब याद रखिए अगर पाँच हज़ार सात सौ पचास से ज़्यादा का आपका मुनाफा बनता है तो डेफिनेटली इट्स योर लक, आपका धन, धनतेरस के दिन आपका धन तो बनता हुआ नजर आएगा। बट ऑन एंड ऑल जो मैं इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ कि देखिए मुनाफा करके जाएगा ये बैंक, मतलब ये IPO, एंड डेफिनेटली पैसा बना के दे के जाएगा। इस IPO के अंदर कोई ऐसी खास प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली, कंपनी का मैनेजमेंट स्ट्रॉन्ग था, डेफिनेटली कंपनी के फाइनेंशियल जैसे मैंने बताया स्ट्रॉन्ग थे एंड डेफिनेटली परफॉर्मेंस और भी स्ट्रॉन्ग ही रहने वाली है आने वाले समय के अंदर। और जिस तरीके से हाल फिलहाल में सबसे बड़ी बात है कि जो स्मॉल फाइनेंस बैंक लिस्ट हुए हैं, अच्छा काफ़ी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कि करके दिखाया है। तो एक सबसे बड़ा रीज़न तो वो भी है कि इन कंपनीज पे बैक करने का। दूसरी बात, जो कंपनी ये खुद वैल्यूएशंस लेके आई वो डेफिनेटली बहुत अट्रैक्टिव थे एंड इसलिए मुझे लगता है कि वो एक सबसे बड़ा कारण बन गया इसके अंदर पैसा लगाने का इन्वेस्टर्स का, राइट। तो एक सबसे बड़ा कारण ये है। लेकिन अब इंपॉर्टेंट जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे दोस्तों जो इसकी Listing है वो होने वाली है अराउंड 77 टू 83 के बीच में। उसके इस रेंज के पीछे का जो रीज़न है वो सिंपल यही है कि ग्रे मार्केट में जो फ्लक्चुएशंस देखने को मिले हैं उसका एक कारण हो सकता है एंड उस वो रिफ्लेक्ट हो सकता है कि प्राइस पे हो जाए। वैसे तो मेरे को ज़्यादा बिलीफ नहीं है कि 77 पे होगा, कम से कम 80 टू 83 तो बनना चाहिए, इतना मेरा एक्सपेक्टेशन है। बट हाँ, अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मेरी Listing day strategy क्या है तो ये है कि 77 टू 83 के बीच में लिस्ट होगा। अब डेफिनेटली आपका व्यू क्या है, राइट। अगर आपका व्यू लॉन्गर टर्म का है कि आप इसको लॉन्ग टर्म रखना चाहते हो तो कंपनी बुरी नहीं है। लेकिन अगर आपने सिर्फ लगाया था फॉर मतलब सिर्फ Listing गेन के लिए, राइट, अगर आपने सिर्फ Listing गेन के लिए इस इशू के अंदर पैसा लगाया था तो बिल्कुल आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए 5%। जो भी दोस्तों हाई लगाता है stock for example eighty five rupees, right, तो उसका 5% आप अपना स्टॉप लॉस बना लीजिए। तो उसका 5% स्टॉप लॉस से होगा क्या कि आपका अगर कोई नुकसान भी हो रहा होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा उस 5% का होगा, राइट। 85 है तो आप मान लीजिए 81 का आप स्टॉप लॉस लगा लेते हैं, राइट। तो इस तरीके का दोस्तों आपको मेरे हिसाब से स्ट्रैटेजी बना के चलनी चाहिए। अगर आपका व्यू सिर्फ Listing day स्ट्रैटेजी मतलब Listing डे के दिन गेन करके निकलने का है तो कोई भी हाई हो उसका 5% का Listing गेन या तो जो भी लेवल्स आपको अच्छे लगे उस पर आप एग्जिट करके अपना मुनाफा बांध लें। बाकी कंपनी बढ़िया है जैसे मैंने आपको बताया एंड डेफिनेटली Listing गेन देने की पॉसिबिलिटी काफ़ी बढ़िया है। ये कम मुनाफा कर, करवा के जाएगा और eighty five, sorry seventy seven to eighty three जो आपको बता सकता हूँ कि इसकी Listing होने की पूरी पूरी एक्सपेक्टेशंस है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। आप लोग भी बताइए आप लोगों की व्यू क्या है, आपका क्या मानना है कल कितने पर ये लिस्ट होना चाहिए और कितने पर लिस्ट हो सकता है और कितना मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। And definitely congratulations in advance to all the allottees and best of luck for the listing. Thank you friends for watching this video.